तो चलिए ये वाला घर में आपको दिखाने वाली हूँ जो की मुन्शी पुलिया से लगभग ये धाई से तीन किलो मिटर दूरी में पढ़ता है 3BHK का ड्यूपलेक्स हाउस है ये तो रेडी टू मूव ये हाउसेज है तो चलिए ये वाला घर में आपको दिखाने वाली हूँ जो की 1075 स्कुएर फिट का है 21 का फ्रंट है एंड 51 इसकी डेप्थ है तो चलिए अंदर से दिखाती हूँ आपको जैसे ही आप एंट्री करते हो आपको ये पार्किंग मिलती है ये पार्किंग है इस तरफ भी आपको स्पेस मिल जाता है इंटीरियर वगेरे इस घर का बहुत सुंदर किया गया है बाहर से आपको सीडिया मिल जाती है देखिए स्पेस इतना है कि आराम से आपकी कोई भी बड़ी कार होगी इसली पार्क हो जाएगी तो चल आएगे डबल डोर आपको मिल जाते देखिए काफी अच्छी डोर वगेरे की हाइट काफी अच्छी है डबल डोर आपको मिल जाता है मौस्कीटो नेट के साथ विंडो में भी डबल डोर मिलने वाला है फॉल सीलिंग जैसे आप एंट्री करते हो काफी you're hang on up तेंटीरियर का कितना सुंदर किया गया इस तरफ देखिए नियूर गिया और बहुत कुबसूरत इंटीरियर यह पुरा आपको खुझा अपको फाल मिल जाता है इस तरफ आपको मतलब यह aft वहां से यहां तक अच्छी खासे इस्पेस है फॉल सीलिंग आपको पूरे घर में मिलने वाली है इस तरफ की वॉल आप देख सकते हैं कितनी अच्छी इंटीर वर्क बहुत अच्छा किया गया है एंड इस तरफ से भी आपको एक रास्ता मिल जाता है दो एंट्री मिलती है इस तरफ भी आप देख सकते हूँ, kitchen में भी इस तरफ window जो मिलती है उसमें आपको double door के साथ मिल जाती है और पूरी modular आपको kitchen इस तरफ मिलने वाली है, काफी अच्छा work भी kitchen में किया हुआ है, modular kitchen मिलने वाली है and kitchen के साथ ही इस तरफ आपको ये एक first bedroom मिल जाता है false ceiling आपको यहाँ भी मिलने वाली है, प्लस यहाँ पे window मिलती है, double door के साथ जो कि आपके OTS से connected है तो यह आपका first bedroom है and हम इस तरफ आते हैं, यहाँ पे आपको एक OTS मिला है साथ में इनोंने space भी इस तरफ इस तरीके का दिया है, कि कभी बारिश हो कहीं थोड़ा बहुत भी पानी आएगा तो आपके घर में नहीं आएगा, उसे उपर से cover भी कर देंगे and यहाँ पे इनोंने wall इस तरीके से कर दिये प्लस यहाँ पे आपको एक common washroom मिल जाता है and इधर आते हैं तो यह आपका master bedroom master bedroom काफ़ी spacious है, काफ़ी अच्छा space आपको यहाँ पे मिल जाता है, fall ceiling आप देख सकते हैं प्लस attach आपको washroom भी यहाँ पे मिल जाता है, इस तरफ आपको OTS मिल जाता है OTS है, जिसके वज़े से पूरे घर में natural light हमेशा रहने वाली है, जब तक sunlight है तो चलिए हम लोग उपर चलते हैं, उपर भी एक room है, आपको दिखाती है, चलिए तो उपर आगे हम, इस तरफ आपको छत मिल जाएगी ये पूरा space आपको मिल जाता है, प्लस इस तरफ काफी spacious, इस तरीके के आपको balcony मिलने वाली है, मतलब बहुत सुंदर balcony है आप यहां से भी देख सकते हो, पूरी families रहती है, आसपास भी लोग बैठे हुएं, इस तरफ भी आपको space मिल जाता है, आप यहां खुब सारे plants लगा दो, अच्छा खासा space है, toughened glasses वगेरे लगा के मिल जाता है और यह उपर का आपका एक room मिल जाता है, तो देख सकते हो, यह काफी spacious room उपर बना दिया है, प्लस इस तरफ इन्होंने window दिये, huge window है, double door के साथ, छत पे आते हैं, तो pillars वगेरे आप देख रहे हो, pillars वगेरे के साथ बनाये गया है, प्लस एक toilet आपको इन्होंने उपर भी ब और सुंदर, इससे अच्छा, इससे कम budget, इससे हाई budget, जैसा भी interior कराना चाते हैं, तो आप उसके लिए भी call कर सकते हैं, contact number आपको स्क्रीम पे दिख रहा है, चलिए मैं price बता दूँ आपको, तो आप area देख सकते हो, पूर नगर निगम के area है, gas pipeline वगेरे आप देख सकते ह है, already यहाँ पे gas pipeline वगेरे भी है, sewer, यह सारी चीज़े, individual summer saver वगेरे, यह सारी चीज़े आपको यहाँ पे मिल जाएंगी, घर के rate की बात करूँ, तो ready to move यह houses है, जिसमें से 4 घर इनके बन रहे हैं, देखे, दो already पूरे completed है, and 2 complete होने वाले हैं, तो 4 घर बनके ready है, 62 lakh इसक कुछ जाना चाते हैं, तो contact number आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, एक बार visit करके जरूर देखें, कोई घर लेना चाता है, तो उसी की वीडियो जरूर शेयर कर दीजे, और मेरे चैनल को subscribe कर लीजे, तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए, बाबाई